विजय कैसे प्राप्त होगी? क्योंकि बीजेपी एक बहुत बड़ी पार्टी है, ऐसे में उसे चुनौती देना, उसे हराना, अगर आपकी ही पार्टी में बिखराव दिखाई देगा, एक समन्वय का अभाव दिखाई देगा, अगर यही पता नहीं चलेगा लोगों को कि वोट आपकी पार्टी को डालना है या सपा को डालना है या फिर दोनों का अंदरूनी विलय हो चुका है, किस तरीके से आप देखते हैं आगामी चुनाव को? क्योंकि ये भी कहा गया कि इस बार के जो पंचायत चुनाव हुए थे उसमें पीछे से आपने अपना सपोर्ट दिया समाजवादी पार्टी को, यही वजह थी कि उनकी अच्छी खासी सीटें भी आई।
देखिए, वैसे तो भारतीय जनता पार्टी की जितनी भी नीतियाँ थीं, अभी तक सभी नीतियों में भारतीय जनता पार्टी असफल रही है। पहले तो इन्होंने नोटबंदी लागू की, नोटबंदी की वजह से पूरे देश की अर्थव्यवस्था चौपट हुई है। उसके बाद जीएसटी लाए, जब जीएसटी लाए तो इन्होंने कहा था कि एक ही कर लगेगा, लेकिन एक कर की वजह से जितना भ्रष्टाचार फैला है उत्तर प्रदेश में, हर आदमी भ्रष्टाचार की चपेट में आ गया है। उसके बाद कोरोना जैसी बीमारी आई, वैश्विक बीमारी, इसमें भी असफल रहे और यहाँ तक वैक्सीन तक नहीं दे पाए, ऑक्सीजन तक नहीं दे पाए, और जाने कितने लोग इस दुनिया से चले गए। तो जब पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी की नीतियाँ असफल रही हैं, तो फिर हमने इसलिए सोचा है कि जितने भी समान विचारधारा की पार्टियाँ हैं, सेकुलर पार्टियाँ हैं, एक हो जाएँ, और जैसे ये एक होंगे वैसे ही भारतीय जनता पार्टी को।
कौन कौन सी ये पार्टियाँ हैं? क्योंकि इससे पहले वाला सेशन भी हमने देखा, निषाद पार्टी से जुड़े हुए लोग, राजभर जी क्या कह रहे थे वो भी आपने सुना।
देखिए, मैंने आपने सुना भी होगा, मेरी पहली तो प्राथमिकता है समाजवादी पार्टी, पहली प्राथमिकता है समाजवादी पार्टी। और अगर
तो सर आपने फिर अलग पार्टी का गठन क्यों किया? अब आप डेढ़ सौ सीटों पर चुनाव लड़ने की भी बात कह रहे हैं, ये 2018 के आपके पार्टी के गठन के बाद का पहला चुनाव होगा। किस तरह की चुनौतियाँ हैं आपकी पार्टी के सामने जिसकी वजह से समाजवादी पार्टी अभी भी फोरफ्रंट में है आपके लिए?
देख देखिए, ये जो कुछ हुआ है, जो कुछ हुआ है हमारे परिवार में, या अगर नेताजी की बात मानी, नेता देखिए नेताजी की बात अगर मानी गई होती, और वो जैसा कि आपने अभी कहा पंचायत के चुनाव में जो अभी पंचायत का चुनाव हुआ है, आपको देखने को मिला होगा, लोग पर्चा नहीं भर पाए, छीने गए हाथ से।
क्या हुआ है सर, यही तो सब जानना चाहते हैं।
यहाँ तक कि महिलाओं का पल्लू भी खींचा गया है, पल्लू भी खींच, फिर लोकतंत्र बचा कहाँ? फिर तो सीधा सीधा लोकतंत्र का गला घोंटा गया है इस चुनाव में।
लेकिन आरोप तो जब आपकी सरकार थी तब ज्यादा लगते थे लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कि उस समय गुंडा राज था, उस समय किसी तरह की कोई कानून व्यवस्था नहीं थी।
देखिए, मैंने हमेशा हमेशा कहा है, अगर कहीं पर भी कोई भी गलती करता है, अगर कानून की अवहेलना करता है, संविधान पर नहीं, संविधान के अनुसार नहीं चलता है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए। लेकिन जात के, धर्म के नाम पर, भाषा के नाम पर, भाषा के नाम पर अगर कहीं पर भी संविधान की अवहेलना अगर करेगा तो वो तो गलत है।
तो जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, भाषा के नाम पर चुनाव ना लड़ा जाए।
भाषा के नाम।
इन सबसे ऊपर क्या है मुद्दा? राम मंदिर का मुद्दा ये अहम मुद्दा होगा। और क्या मानते हैं आप, इससे ध्रुवीकरण होगा?
देखिए, भगवान राम तो एक विचार और आस्था के प्रतीक थे। अब वो मुद्दा तो खत्म हो चुका है, कोर्ट ने मुद्दा खत्म कर दिया, मंदिर बनेगा।
पर कल तो योगी जी गए ना सर वहां, शिलान्यास का एक साल हुआ, वहां पर भव्य कार्यक्रम का आयोजन हुआ।
अब मंदिर, अच्छा, मंदिर और राम और इनमें तो सबको आस्था है, मुझको आस्था है। और जैसे ही मंदिर बनेगा सबसे पहले हम जाएंगे, दर्शन करेंगे रामलला के, बने तो।
आपने कहा कि आपका प्यार, स्नेह, आशीर्वाद सब कुछ Akhilesh पाएंगे आगामी चुनाव में। कल उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण साइकिल रैली करी, आप उसमें शिरकत नहीं कर पाए या फिर जानकर नहीं गए?
देख, देखिए, उनकी पार्टी अभी समाजवादी पार्टी अलग है, हमारी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया अलग है, अलग है।
अलग है, पर बतौर चाचा ही चले जाते आप, आप आशीर्वाद दे आते अपने भतीजे को। अब हमने कार्यक्रम की शुरुआत ही इसी सवाल के साथ करी थी, आपने कहा कि मेरा आशीर्वाद प्राप्त है।
तो जो मैंने कहा, मैंने समय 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 पर समय मांगा, समय नहीं मिला है, समय नहीं मिला है। लेकिन मैं जानता हूं कि देखिए, समाजवादी पार्टी जब मेरा तो 40 साल का समाजवादी जो सफर है, जो मैंने नेताजी के साथ काम किया है, नेताजी ने दुश्मनों को भी गले लगाया और गले लगा करके उन्हें संतुष्ट किया है और संतुष्ट करके आगे बढ़े हैं।
ये किस दुश्मन की बात कर रहे हैं आप? आजम खान की बात कर रहे हैं?
आज हम सब दुश्मन नहीं थे। अगर आपको, आपको जानकारी है तो पता कर लेना।
आपको लगता नहीं उनके साथ?